Mediterranean Ocean के अंदर में Cyprus एक छोटा साइलेंड है, लेकिन पिछले लगभग 50 सालों से इस साइलेंड को लेके Turkey और Greece के बीचे में भ्यंकर इशू चल रहे हैं, हजारों लोग displays हो चुके हैं, बहुत सारे लोगों की death भी हो चुकी है, लेकिन अभी Turkey के President ने ये उमीद जिताई है कि श Geography regarding questions जादा आते हैं IR section से, पहले अपना थोड़ा सा location देखे, ये Cyprus है, ये दो हिस्सों में बटा हुआ है, नोर्थ वाला हिस्सा और साथ वाला हिस्सा, साथ वाला हिस्सा है ये ग्रीस के कंट्रोल में है, और जो नोर्थ वाला हिस्सा है ये तर्की के कंट्रोल में है, दे कैसे Egyptian, Persian, Roman, सबसे interesting है यहाँ पर Ottoman Empire, First World War से पहले यहाँ पर लगबग 200-300 साल तक Ottoman Empire ने कंट्रोल किया, फिर यहाँ पर Britishers आया और 1878 के अंदर Britishers ने इसको occupy किया, हालां कि First World War से पहले British इसको occupy करता था, लेकिन जादातर कंट्रोल इसको पर फिर भी Ottoman Empire का हुआ करता था, Second World War के बाद Cyprus में Independence के लिए movement चली और finally 1960 के अंदर Britain ने इसको independent declare कर दिया, और जो सारा जगड़ा ने इसको इसको बाद शिरू हुआ, क्योंकि majority जो लोग की silent पे रहते हैं, वो Greece ethnicity के हैं, और बहुत ही कम लोग जो है, वो Turkish ethnicity के रहते हैं, अब जब वो independent country declare हो गया, तो जो Greece ethnicity के ल पे Turkish ethnicity के लोगों के साथ discrimination होने लगा, violence होने लगा, तो finally 1974 के अंदर Turkey ने Cyprus को invade कर दिया, काफी समय तक लड़ाई हुई, migration हुआ, इधर से उदर, जैसे इंडिया पाकिस्तान का हुआ था partition के time पे, और finally जो north वाला part है, ये Turkey के control में आ गया, और जो south वाला part है, ये Greece के control में आ गया, आज भी, जो north वाला हिस्सा है, जिसे Turkish Republic of Northern Cyprus कहते हैं, ये किसी भी country के दोरा recognize नहीं किया जाता, सिर्फ Turkey ही इसको recognize करता है, लेकिन जो south वाला हिस्सा है, जिसे Republic of Cyprus कहते हैं, ये mostly हर country के दोरा recognize किया जाता है, और European Union का member भी है, लेकिन सवाल है ये उरता है कि हम इनके जगड़े में क्यों पढ़ रहे हैं, हम इसके जगड़े में इसलिए पढ़ रहे हैं, क्योंकि geographically ये काफे जादे important topic होता है, UPSC especially prelims के लिए, तो इसकी location हमारे लिए बहुत important हो जाती है, आप clearly यहाँ पे देख भी सकते हैं, जो Cyprus की location आप यहाँ पे देखे ज़रा, ये Mediterranean ocean के eastern वाले पार्ट में हैं, तो वो exam में आप से पूच सकता है, कि वीचो the following statements are true about the Cyprus, तो ध्यान रखना है, ये eastern Mediterranean के अंदर है, इसके north में आप देखो के तापको Turkey मिल रहा है, इसके east में जाओ के तो Syria है, Lebanon है, Israel है, इसके आप south में जाओ को तापको Egypt नजर आ रहा है, ये इ tourism based economy है, और Cyprus को बहुत बार लोग tax heaven के रूप में भी देखते हैं, क्योंकि यहां पर taxes बहुत कम होते हैं, तो बस दोस्तो, UPSC के perspective से इतनी information आपके लिए sufficient होती है, geography वाले perspective से, IR वाले perspective से, तो आज इस वीडियो को हम लोग यहीं पर end करते हैं, thank you very much, all the best, जैहिंद.